चितरन्जन रेल्वेश चितरन्जन रेल्वेश चितरन्जन रेल्वेश चितरन्जन रेल्वेश स्टेशन का नाम चितरन्जन लोको मोटीव वाक्स के नाम पे रखा गया है जो चितरन्जन रेल्वेश स्टेशन से तीन किलो मीटर की दूरी पर सिच्वेटेड है यहां पर रेल गारी के इंजिन का निर्मान होता है रेल इं चित्रंजन रेल्वे स्टेशन मिही जाम नमक टाउन के अंतरगत आता है और मिही जाम जामतारा जिस्टिक जारखट स्टेट के अंतरगत आता है चित्रंजन रेल्वे स्टेशन से होकर बहुत सारी ट्रेन गुजरती है आज मैं आपको इस ट्रेन जर्णी पर लेकर चलता हूँ चित्रंजन से आशन सोल के रूट पर सीता राम पुर्तक के स्टेशन तक मेमो ट्रेन की स्पेशल राइट पर मिमो ट्रेन सबसे सस्ती ट्रेन होती है ट्रेवल करने के लिए जिसका किराया बहुत कम होता है और 25 किलो मेटर का किराया सिर्फ 10 रुपे है और ये लगबग चित्रंजन से 40 मिनट में आशन सोल पहुचा देती है ये ट्रेन चित्रंजन से 600 क्लॉक मौर्णिंग खुलती है और ये आशन सोल 6.40 एम सुबह को पहुचती है चित्रंजन में रेल कार खाना होने के कारण बहुत सारे ट्रेनो का stoppage चित्रंजन रेल्बे टेशन पर है जिससे बहुत सारे जगों का जडने किया जा सकता है चाहे टेली हो चाहे हावरा हो चाहे पटना हो चाहे और भी कोई रूट हो मेमो ट्रेन चित्रन्जन से आसनसोल के रूट पर लगबक सभी छोटे बड़े स्टेशनों से गुजरती है और सभी छोटे बड़े स्टेशनों पर इसका स्टापेज होता है मेमो ट्रेन पूर पिपल के लिए गरीब लोगों के लिए एक तरह का कन्विनियन्ट मोड अप टांस्पोर्ट है एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए छोटी स्टेशनों पर शिर्फ आदे मिनट या एक मिनट का ही स्टापेज होता है और बड़े स्टेशनों पर एक मिनट या दो मिनट का स्टापेज होता है सफर करते हुए अगला स्टेशन आने वाला है सालनपूर इन आने वाला है दूरिंग दिस ट्रेंड ट्रेबल बाहर के न जारे बहुत ही खुबशूरत देखने को मिलेंगे चाहिए गरीब हो अमीर हो चाहिए बिजनसmen हो तो हर तरह के यातरी सफर करते हैं अपनी सवीदा के नुसार तो यह सबस्ता और अच्छा寨 पॉबिक ट्रांस्पोर्ट है एक जगह से दूसरे दूसरे जगह जाने के लिए और ये पहुंच गये हैं सीता रामपूर स्टेशन यदि ये वीडियो पसंद आए लाइक करें कॉमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें